मोदी सरकार 3.0 का पहला बजट 23 जुलाई को आने वाला है, जिसे वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन संसद में पेश करेंगी। इस बजट से देश की महिलाओं को क्या उम्मीद है? चलिए हम उधम सिंह नगर जिले की महिलाओं से बातचीत करेंगे और जानेंगे कि मोदी सरकार का जो पहला बजट आ रहा है उससे लोगों को क्या उम्मीदें हैं, ये क्या चाहती हैं सरकार, इनके लिए क्या करे। चलिए इनसे हम बातचीत करते हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम माया परिहार है।
माया जी, ये बताइए कि मोदी सरकार 3.0 का पहला बजट आ रहा है, क्या उम्मीदें हैं देश की महिलाओं को, आप लोगों को क्या उम्मीदें हैं?
जी। सर, हमें तो मोदी सरकार से यही उम्मीद है कि पहली तो मैं शिक्षा के विषय में है कि बच्चों को यानी कि शिक्षा जो मिले, यानी बच्चे जैसे लोन लेते हैं ना पढ़ाई के लिए, नहीं पढ़ा पाते कई पेरेंट्स, तो उनको ब्याज रहित लोन मिलना चाहिए। सर्वप्रथम तो मैं शिक्षा के लिए कहूँगी। दूसरा मैं सर रसोई के लिए कहूँगी। हम महिलाओं में ये हमारी ये वित्त मंत्री वो है सीतारमण जी, महिला ही हैं, उसके नाते मैं उनसे ये कहना चाहूँगी कि रसोई में इतनी महंगाई है, हर चीज़ में बहुत महंगाई हो गई रसोई में, उसमें थोड़ा बजट को थोड़ा सीमित करें। तीसरा मैं कहूँगी ये उसके लिए बीमारी के लिए, उसके लिए जैसे एपीएल कार्ड वगैरह है, इसमें काफी कम दे रही है सरकार, उसमें कुछ उसको बढ़ाएं ना, क्योंकि बीमारी में उससे नहीं हो सकता जितना उन्होंने एपीएल कार्ड में उन्होंने जितना बजट दिया है वो बजट कम है, थोड़ा उसको उसको भी बढ़ाना चाहिए। चौथा मैं कहूँगी अपने बुढ़ापे के लिए जो हमारे पास जो पैसा है, ब्याज वगैरह या हम फिक्स डिपॉजिट वगैरह हम रखते हैं, उसमें हमको ब्याज, उसमें ब्याज दर उसकी भी बढ़नी चाहिए, ब्याज दर का ना उसको भी बढ़ाना चाहिए। हाँ, सीनियर सिटीजन के लिए भी उसमें अच्छा होना चाहिए। और बाकी मेरा यही है सरकार से कि यही उम्मीद है मेरी।
मोदी सरकार 3.0 का बजट आ रहा है, जबकि इससे पहले देश में मोदी सरकार 0.1 और 0.2 रही, उसमें महिलाओं के लिए किस तरह से काम हुए, क्या आपको लगा कि कौन से काम थे जो महिलाओं के हित में ज्यादा रहे?
महिलाओं के हित में तो सर हर जगह उनको आरक्षण भी दिया गया, राजनीति में आरक्षण दिया, एजुकेशन में भी दिया गया है, तीस परसेंट तो दिया गया है, और इसमें ये जॉब वगैरह में भी। और मैं चाहती हूँ कि महिलाओं के लिए तो आ, आगे उन्हें और होना चाहिए कि इसमें एजुकेशन में भी होना चाहिए, यानी जैसे निःशुल्क शिक्षा की हुई है कहीं महिलाओं के लिए, बच्चियों के लिए, उसके में भी ज़्यादा फोकस होना चाहिए सरकार का बच्चियों के लिए ना। और जो निम्न तबके के लोग हैं इन पर भी ज़्यादा, इनकी बच्चियों की तरफ ज़्यादा होना चाहिए फोकस सरकार का। मेरी तो यही उम्मीदें हैं।
चलिए, हमारे साथ कुछ और महिलाएं भी हैं, उनसे हम बातचीत करेंगे और जानेंगे मोदी सरकार 3.0 का जो पहला बजट आ रहा है, जिसे देश की वित्त मंत्री जो कि खुद महिला हैं निर्मला सीतारमन जी, वो पेश करने वाली हैं, और यहाँ की महिलाओं को उनसे क्या उम्मीदें हैं, क्या चाहती हैं सरकार से। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम हंसी बिष्ट है।
हंसी जी, ये बताइए कि देश का मोदी सरकार 3.0 का जो है पहला बजट जो है आने वाला है 23 जुलाई को, क्या उम्मीद है आप लोगों को, क्या चाहती हैं आप?
और हमको ये उम्मीद है कि हर चीज़ में थोड़ा इतनी महंगाई हो गई है, चूल्हे से लेके रसोई से लेके बाहर तक इतनी महँगाई हो गई है, आम आदमी के बस के बाहर है। और जो जैसे हम लोग गैस में तो खैर ठीक है और साग सब्ज़ी वगैरह बहुत महँगाई हो गई है और सत्तर अस्सी रुपए किलो तो टमाटर ही बिक रहे हैं यहाँ पर अभी। और प्याज वैसी वो महँगा हो गया, आलू वैसे ही महँगा हो गया तो चलो ठीक है, मध्यम वर्गीय और उच्च वर्गीय के तो अच्छा खा लेंगे, वो खा लेंगे, जो भी खाएँगे, लेकिन निम्न वर्गों वालों के लिए बहुत परेशानी की बात है। तो इसमें थोड़ा सा कटौती भी होनी चाहिए, राशन में भी थोड़ा कटौती होनी चाहिए क्योंकि आ, आ, बच्चे गरीबी तो इतनी हो गई है कि आम आ, घर का खर्चा ना खर्चा चलाना मुश्किल हो गया है और गरीब लोगों के लिए बहुत बजट थोड़ा सा ठीक ठाक होना चाहिए और जिससे अपना घर का खर्चा चला सके और बच्चों की फीस फास के लिए भी सातवें आसमान छू रहे हैं फीस स्कूल प्राइवेट वाले बहुत ही ज़्यादा फीस ले रहे हैं, उसमें भी उनको सरकार को ध्यान देना चाहिए कि फीस मनमानी न ले प्राइवेट स्कूल वाले। और वैसे ही गैस वगैरह भी जैसे उज्ज्वला गैस है, घर घर में गैस पहुंचाई मोदी जी ने, वो हमारे लिए बहुत अच्छा है, महिलाओं के लिए बहुत सुविधा करी और घर घर नल पहुंचाए, उसके लिए भी बहुत धन्यवाद करना चाहते हैं हम सरकार का, क्योंकि पानी की भी बड़ी किल्लत थी सर घरों में लोगों की, पानी भी बड़ी मुश्किल से आता था। चलो यहाँ तो हमारे हैंडपम्प वगैरह हैं, लेकिन पहाड़ों में बहुत किल्लत थी इसमें, अल्मोड़ा ज़िले जैसे हम लोग जाते हैं अपने घरों में, तो अब हम जब जाते हैं वहाँ पानी आने की बड़ी अच्छी सुविधा कर रखी है। और लाइटों की घर घर मतलब गाँव में स्ट्रीट लाइट भी लगा रखे हैं। और यही है कि बिजली का बिल भी थोड़ा ज़्यादा ही बढ़ा दिया है, थोड़ा बिजली के बिल में भी थोड़ा कटौती तो होनी चाहिए।
अच्छा, उत्तराखंड की अगर बात करें, उत्तराखंड के पर्वतीय क्षेत्र की बात करें, क्योंकि आप पर्वतीय क्षेत्र से आपका संबंध है, तो पर्वतीय क्षेत्र की जो महिला है, दूर दराज क्षेत्र की, उनको क्या उम्मीद है सरकार से?
जी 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 हाँ। हम्म। उन, उनको उम्मीद से यही सरकार यही है कि मतलब उनके जैसे स्कूल हैं पहाड़ों में उतनी अच्छी पढ़ाई भी नहीं होती है, तो वहाँ के वहाँ का उनको जो मेडिकल सेवाएँ हैं वो भी अच्छी मिलनी चाहिए और स्कूल जैसे बच्चों की शिक्षाएँ हैं उसके लिए भी अच्छा होना चाहिए। और जैसे गाड़ी गाड़ी का किराया बहुत बढ़ा दिया है पहाड़ों में, और आम आदमी के बस का नहीं है, पैदल लोग अब जाना नहीं चाहते हैं। वैसे घर घरों में तो रोड तो पहुंचा ही दिया, बहुत अच्छा हो गया। जैसे पहले दुर्गम इलाकों में एक एक दो दो दिन में पहुँचते थे, वहाँ कुछ ही घंटों में लोग पहुँच जाते हैं। ये बहुत अच्छा करा सरकार ने। और लेकिन फिर भी उसमें यह है कि अब यह जैसे बजट है, कोई भी सामान है वो बहुत महँगा हो गया, थोड़ा उसमें कम करना चाहिए।
आपने सुना कि हमारे साथ हंसी बिष्टी जी मौजूद थी, इन्होंने बताया कि जो है पहाड़ों में शिक्षा और स्वास्थ्य पर सरकार को भी काम करने की जरूरत है, जबकि सरकार ने सड़क के क्षेत्र में काफी अच्छा काम किया है, घर घर तक लोगों की सड़क पहुंचाई है, लेकिन अभी सरकार को पर्वतीय क्षेत्र में और दुर्गम क्षेत्रों में आ, काम करने की बहुत जरूरत है। चलिए कुछ और लोग भी हमारे साथ हैं जिनसे हम बातचीत करेंगे और जानेंगे मोदी सरकार 3.0 का जो पहला बजट आ रहा है, इससे इनको क्या उम्मीदें हैं और क्या कहना चाहते हैं। क्या नाम है आपका?
सर हमारा नाम भारती शर्मा है।
भारती जी, ये बताइए कि मोदी सरकार 3.0 का पहला बजट आ रहा है, क्या उम्मीदें हैं आप लोगों की, क्या चाहते हैं सरकार से आप?
सर, सरकार से इतना चाहते हैं कि जितना सरकार हमको दे रही है थोड़ा सा उसमें और बढ़ोतरी करें। जो निम्न वर्ग है, निम्न वर्ग में भी बहुत सारी परेशानियाँ वो फेस करते हैं, उसको उसमें सुधार आए, जैसे वो उनका खान पान का जितना भी सामान होता है या फिर अदर उनके बच्चों की पढ़ाई का होता है, उसमें भी बच सरकार को मदद के लिए काफ़ी कुछ साधन लाने चाहिए। और निम्न वर्ग के साथ मध्यम वर्ग जो है, निम्न वर्ग को तो सरकार देती है, मध्यम वर्ग में थोड़ा सा होता है कि जो मध्यम वर्ग के जो निम्न और मध्यम के बीच में आते हैं वो थोड़ा सा वीक पॉइंट आ जाता है उनके लिए। उनके लिए भी सरकार ने सोचना चाहिए कि थोड़े से ऐसे साधन ऐसे उनके लिए लाने चाहिए, क्या कहते हैं विचार कि उनको भी कुछ मिले। निम्न वर्ग के साथ साथ मध्यम वर्ग भी साथ में चले। मध्यम और उच्च वाले जो होते हैं उनको तो प्रॉपरली ठीक है, वो सभी चीज़ से उनको हेल्प मिलती है, थोड़ा उनके लिए सोचना चाहिए। और साथ में शिक्षा के साथ चलें तो शिक्षा में सरकार ने जो निःशुल्क वाला जो आरटी सिस्टम कर रखा है वो बहुत अच्छा है। और एनसीईआरटी सिलेबस के लिए भी मैं कहूँगी कि वो भी बहुत अच्छा सरकार ने चलाया हुआ है। ये चीज़ चलते थे एनईपी के अकॉर्डिंग जो भी चलता है वो चलता रहे। और साथ में मैं ये चाहूँगी कि महिलाओं को जो आरक्षण दे रहे हैं सरकार पॉलिटिक्स में भी और शिक्षा विभाग में भी, और ये जो चल आरक्षण है ये इसके लिए हम धन्यवाद देना चाहते हैं सरकार को कि थर्टी परसेंट महिलाओं को आरक्षण दिया है और महिलाओं को आगे की जो आधुनिक दुनिया है उससे जोड़ा है। ये जो एक पिछड़ा बहुत ज़्यादा पिछला पिछड़ा वर्ग होता है महिला का, वो इतना आगे बढ़ा दिया है कि आज धरती से लेके आसमान तक बढ़ रही है महिला। एक कार भी चला रही है, वो एक हवाई जहाज़ भी चला रही है। तो इतना इतना सरकार ने जो इतना महिला को आगे बढ़ाया है, इसमें मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ सरकार को। और साथ में मैं थोड़ा सा ये कहूँगी, मैं एक Uttarakhand से हूँ, Uttarakhand ज़िले से हूँ, तो Uttarakhand में जो दुर्गम क्षेत्र हैं वहाँ के लिए मैं बोलना चाहूँगी कि दुर्गम क्षेत्र में जो लोग हैं बीमार होते हैं और शिक्षा भी उनको प्रॉपर नहीं मिल पाती, बीमार होते हैं तो उनको उतनी दूर से हल्द्वानी ही आना होता है जहाँ उनको स्वास्थ्य के साधन नहीं मिल पाता है। तो वहाँ के लिए बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है स्वास्थ्य केंद्र उपलब्ध कराए जाएं और शिक्षा के लिए स्कूल उपलब्ध कराए जाएं। बच्चे बहुत दूर दूर तक जाते हैं जिससे इतनी इतनी ट्रेजेडी होती है लोगों में। आ, कभी पहाड़ गिरते हैं, कभी बारिश से सड़कें खराब होती है, बच्चों का स्कूल बंद हो जाता है और लोगों का आना जाना बंद हो जाता है। तो ये चीज़ें के लिए सरकार को ज़रूर सोचना चाहिए हमारे Uttarakhand के लिए, इतना मैं कहना चाहूँगी सर।
आपने सुना कि भारती जी ने बताया कि जो शिक्षा और स्वास्थ्य पर सरकार को काम करने की जरूरत है ताकि पर्वतीय क्षेत्र के जो दुर्गम क्षेत्र हैं वहाँ पे जो रहने वाले लोग हैं उन्हें स्वस्थ अच्छा अच्छा इलाज मिल सके, इसके साथ साथ अच्छी शिक्षा मिल मिल सके। चलिए कुछ और लोग भी हमारे साथ हैं, उनसे हम बातचीत करेंगे और उन महिलाओं से जानेंगे कि मोदी सरकार 3.0 का जो पहला बजट आया है, आने वाला है, उससे क्या उम्मीदें हैं उनको और क्या कहना चाहती है। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम विद्या शर्मा है।
विद्या जी, ये बताइए कि मोदी सरकार 3.0 का पहला बजट आ रहा है, क्या उम्मीदें हैं आपको, क्या चाहती हैं सरकार से आप?
उम्मीदें तो काफ़ी हैं कि बजट वो खुद एक महिला है, महिलाओं को ज़्यादा परेशानी है क्योंकि किचन से संबंधित उनका ज़्यादा टच किचन से रहता है। किचन के सभी सामान इतने महँगे हो रहे हैं, आटा इतना तीस बत्तीस रुपए किलो हो रहा है, एक गरीब के लिए रोटी जुटाना ही मुश्किल है। और रही बात गरीबों को तो चलो कोटे से इधर उधर से मिलता है, मध्यम वर्ग का इंसान के लिए जो बजट का दायरा है वो सीमित कर दिया जाए कि इतनी आय होगी उससे ऊपर वाले को कुछ नहीं सुविधा मिलती है, तो वो वहीं पर ही रह जाता है। थोड़ी बहुत आय तो हर कोई मेहनत कर रहा है, आजकल की मजदूरी दिहाड़ी ठीक है तो, लेकिन टोटल वार्षिक आय में वो लोग कहते हैं कि इतने से ज़्यादा होगी तो कुछ सुविधा नहीं है, तो वो लास्ट में वहाँ पर रह जाता है। हालाँकि नारी के लिए बहुत कुछ आ, हर जगह आगे किया है। नारी एक रिक्शा चलाने से लेके हवाई जहाज़ चलाने तक आगे आ रही है निसंकोच। उसको इतना मतलब साहस हो गया है, अब वो घर के अंदर चार दीवारी से बाहर निकल रही, मतलब कोई भी काम में उसको संकोच नहीं है कि ये मैं ये काम नहीं करूं। पहले तो झिझक होती थी, अब समानता में आ रहे हैं। और बजट के लिए तो जरूर कहूंगी कि किचन का उम्मीद लगाई है कि ये राशन वगैरह ये चीजें थोड़ा कम हो। अब लेकिन बात ये भी है, जब किसान ज्यादा मांग रहा है तो फसल अपने आप ही सामान महँगा होगा ही होगा। मजदूरी ज्यादा मांग रहे हैं तो मजदूरी ज्यादा होगी तो फिर सामान भी महँगा होगा। दूसरी तरफ ये भी है। तो फिर भी बजट में उम्मीद लगाए महिलाओं से संबंधित सामान, घर से संबंधित, किचन संबंधित और भी आना जाना, दुख बीमारी, दवाइयाँ। अब दवाइयों का जन औषधि खोल रखें, अच्छी बात है, इससे फायदा हो रहा है लोगों को। ऐसे ही हर चीज में थोड़ा सोच के, वो खुद एक महिला है, अपने को उस जगह पर रख के देखें। हालांकि वो तो हाई स्टैंडर्ड है, उनका अच्छा आय होगी, लेकिन वो एक निम्न वर्ग को देखते हुए उस चीज को सोचें और करें। और उम्मीद है और शायद है उम्मीद कायम रहेगी, ऐसे ही हमारी उम्मीद के अनुरूप ही वो बजट बनाएंगे। अभी तो देखा नहीं है, जब आएगा तभी पता चलेगा।
मोदी सरकार 0.1 और 0.2 की अगर बात करें तो महिलाओं के लिए आपको क्या लगता है कितना काम किया सरकार ने?
नहीं, वैसे तो महिलाओं के लिए बहुत काम किया है, हर जगह समानता दी है, आरक्षण भी थोड़ा बहुत दिया है और महिलाओं के लिए गांव-गांव में सुविधाएं खोली हैं, छोटे-छोटे उद्योग खुलवाए हैं, कई संस्थाएं आई हुई हैं, उसका फायदा है महिलाओं को। अब पहले जैसी महिलाएं नहीं रह गई हैं, महिलाएं आगे बढ़ रही हैं। और पढ़ाई में उसमें भी महिलाओं के लिए एक अलग सा कोटा होता है, जैसे कन्याओं को पढ़ाओ तो उनको इतने हजार रुपए मिलेंगे, कन्या पैदा होगी तो उसको उसकी माँ को खर्चे के लिए पैसे मिलेंगे। तो सोचा तो बहुत कुछ है, अच्छा करा है महिलाओं के लिए और आगे को और अच्छा करेंगे ऐसी उम्मीद है।
तो आपने सुना कि महिलाओं में खास तौर पे इस बात को लेकर नाराजगी है कि स्वास्थ्य को लेकर अभी सरकार को उत्तराखंड के पर्वतीय क्षेत्र एवं दुर्गम क्षेत्र में काम करने की जरूरत है। इसके साथ साथ शिक्षा पे भी सरकार को विशेष ध्यान रखना चाहिए ताकि जो पर्वतीय क्षेत्र में रहने वाली महिलाएं हैं वो भी शिक्षित हो सकें और शिक्षित होकर भारत के विकास में अपना योगदान दे सकें। चलिए कुछ और महिलाएं भी हमारे साथ बातचीत करने के लिए हैं, इनसे हम बातचीत करेंगे और जानेंगे इनका क्या कहना है और मोदी सरकार 3.0 का जो पहला बजट आ रहा है इससे ये क्या उम्मीद करती हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम पार्वती परिहार है।
पार्वती जी, ये बताइए कि मोदी सरकार 3.0 का पहला बजट आ रहा है, क्या उम्मीदें हैं आप लोगों की, क्या चाहते हैं सरकार से आप?
सबसे पहले तो मैं ये कहूंगी कि हमारा सौभाग्य है जो हमारी वित्त मंत्री और महिला है, तो महिलाओं के हित में सोचेंगी अक्सर। पहला तो यही कि क्योंकि पहले भी वही रही है, अब भी वही रही है, तो उनका सबसे फोकस तो महिलाओं पर ही होना चाहिए। महिलाओं की मेन आवश्यकता स्वास्थ्य, स्वास्थ्य सही नहीं होगा तो और तो कुछ नहीं कर सकते। स्वास्थ्य, उसके बाद शिक्षा, तब तीसरा आवश्यकता है भोजन। यदि महिला इतनी सक्षम हमारी वित्त मंत्री उनको बना देती है, पढ़ाई लिखाई सब अच्छा शिक्षित करके, तो इतनी सक्षम हो जाएगी तो भोजन अपने आप ही अच्छा भोजन जुटा लेंगे। और सबसे पहले है स्वास्थ्य। स्वास्थ्य के लिए तो वही महिलाओं के लिए विशेष छूट होनी चाहिए। हालांकि ये आयुष्मान कार्ड है या और है सरकारी कर्मचारियों के लिए, मुझे नाम नहीं आ रहा उसका इस समय, जबकि हम भी उसके फायदा उठाते हैं, अभी उठाने रखा है, उसे बहुत फायदा हो रहा है गरीब वर्ग को, क्योंकि जो बिल्कुल इलाज के बिना ही मर जाता था इंसान, आज आयुष्मान कार्ड से वो इंसान अपना कम से कम ये उनकी किडनी खराब हो जा रही है, लीवर ट्रांसप्लांट करना है, जो भी सुविधा है सरकार उसको पांच लाख तक का उसको फायदा हो रहा है, तो बहुत बड़ी बात है गरीब वर्ग के लिए। तो ये दूसरा है शिक्षा। शिक्षा भी, शिक्षा में सामान्यकरण तो किया है सरकार ने, लेकिन फिर भी विषमता है अभी। प्राइवेट स्कूल अपनी मनमानी करते हैं, हालांकि सिलेबस एक ही है ना, फिर भी अलग उनके अलग सिलेबस चलते हैं, हमारे गवर्नमेंट के अलग चलते हैं, इसलिए हमारा ये जो गवर्नमेंट क्षेत्र का बच्चा वो पिछड़ जाता है। तो इसलिए मैं तो ये कहती हूँ कि जो विद्यार्थी, महिला विद्यार्थी है, उनके लिए भी और आरक्षण, ये कोई टेक्निकल शिक्षा है या कोई भी शिक्षा है, उसमें उनके लिए आरक्षण हो जाए तो महिलाएं और आगे बढ़ जाएंगी। इसमें जो निर्धन वर्ग है उनको भी फायदा हो जाएगा, तो वो महिला आगे जाएगी। तो वैसे तो हम देखें आज तो महिलाएं टुक टुक भी चला रही है, ट्रेन भी चला रही है, वाहन भी उड़ा रही है, कहीं से कमी नहीं महिलाओं के लिए। तो और अच्छे क्षेत्र में जाएंगी महिलाएं, अच्छे क्षेत्र में जा रही हैं, ऐसी बात की नहीं जा रही हैं, लेकिन जो गरीब वर्ग है वो रह जा रहा है। तो सरकार का उनकी ओर ज्यादा फोकस, शिक्षा पर ज्यादा ध्यान देना चाहिए, उनको आरक्षण प्रदान करना चाहिए। ये है। अब तीसरा तो भोजन तो मैं बता ही दिया कि भोजन तो महिला सक्षम होगी तो जुटाई लेगी अपने। और तीसरा, जैसे हमारी माया बहन ने कहा था कि जो उनका टैक्स, वो टैक्स तो खैर हमें क्या पड़ता है, लेकिन जो हमारा बैंक डिपॉजिट होता है उसमें थोड़ी बहुत ब्याज दर सीनियर सिटीजन के और बढ़ा दिया जाए तो उनके बुढ़ापे के लिए सुरक्षित रहेगा, सुरक्षित रहेंगे।
सरकार का कहना है कि जो मोदी सरकार 3.0.1 की बात करें या 0.2 की बात करें तो उनका कहना था कि हमने स्वास्थ्य को लेकर काफ़ी काम किया है, जैसे आयुष्मान जैसी योजना निकाली जिससे कि प्राइवेट अस्पतालों में इलाज हो रहा है, इसके साथ ही जन औषधि केंद्र निकाले, गोल्डन कार्ड निकाले, क्या उसका लाभ जमीनी स्तर पर लोगों को मिल रहा है?
किया है। बहुत मिल रहा है। जो यही तो मैं अभी कहा कि गरीब वर्ग जो कि इलाज के बिना ही मर जाता था, तो कम से कम आज का स्वस्थ था, अपना स्वास्थ्य लाभ ले रहा है हॉस्पिटल, हर हॉस्पिटल में उनके लिए सुविधाएं जा रहे हैं वो लोग। और वो गोल्डन कार्ड, गोल्डन कार्ड में तो असीमित कितना भी तुम खर्च कर लो उतना तुम्हें इलाज मिलेगा, वहां से पैसा तुम्हें खर्च करने की जरूरत नहीं है। इसलिए गरीब तबका तो बहुत, जो गरीब वर्ग है उसको तो बहुत फायदा हुआ हमारे। पहले तो इलाज के बिना ही मर जाता था, उसको पता नहीं चलता था मुझे क्या रोग है। आजकल जब जा रहे शान से जा रहे उनको इज्जत भी दी जा रही है हॉस्पिटल में, क्योंकि उनके पास आयुष्मान कार्ड है या एपीएल बीपीएल जो भी होते हैं, हर प्रकार से उनको सुविधा हो रही है। तो स्वस्थ हमारा, हमारे देश की जो जनता है, गरीब तबका है, वो स्वस्थ हो रहा है। स्वस्थ हो रहा तो अपनी आजीविका कमाएगा ही वो।
आयुष्मान कार्ड के जो पैनल में जो भी अस्पताल हैं, क्या वो अस्पताल बिना भेदभाव के मरीजों का इलाज कर रहे हैं?
हम्म। अच्छी तरह से करते हैं, वो कहीं भेदभाव नहीं करते हैं।
आपने सुना कि उधम सिंह नगर जिले की जो महिलाएं थी मध्यम वर्ग की, उन्होंने साफ तौर पे कहा कि सरकार को महिलाओं के लिए शिक्षा और स्वास्थ्य में भी काम करने की जरूरत है, ताकि अगर शिक्षित महिला होगी और स्वस्थ महिला होगी तो स्वस्थ भारत और समृद्ध भारत का निर्माण कर सकती है और भारत की तरक्की में अपने, अपना भी योगदान दे सकती है।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।